मुके सम्मानी को जीयो सिम सुरू करने का खयाल कब और कैसे आया क्या हुआ जब साधी के बार मालूम पड़ा की हस्बेंड और वाइफ दोनों भाई बहने क्या हुआ जब एक रगती ने नई कादली और कुछ दिनों बाद वा मर गया जानने के लिए बने रहिए हमारे इस वीडियो में पैक नमबर टेन अरंड़ी की 75 वर्षी कुसुम वती देवी पिछले 65 सालों जब पते दिन आधा किलोग्राम रेट खाती आ रही है और आश्यर की बात रिया है कि वह बिल्कुल सवस्त है और इने कोई भी विववरी नहीं है एक नमबर नाइम मात्मा गानी की शाव्यात्र स्वतंत भारत की सबसे बड़ी शाव्यात्र थी जिसमें 15 लाग लोग जड़क पर खड़े थे और 10 लाग लोग एक साथ यात्रा चल रहे थे और यह लगबग 8 किलोमीटर लंबी थी आपने हवा की आवाज तो कभी नगवी तो सुनी ही होगी पर आपको यह पता है कि जब हवा चलती है तो कभी आवाज नहीं करती वा आवाज तब करती है जब किसी वस्तू से टकराती है पैक नमबर 7 आपने सुपिटर पर यह स्पॉर्ट तो देखा ही होगा अगर नहीं देखा तो हम आपको बता दें कि यह कोई स्पॉर्ट यह धबबा नहीं बलकि यह लाल दबबा असल में एक बड़ा तुफान है जो पिछले साड़े तीन सौ सालों से जारी है और इसे दा क्रेटेटेड स्पॉर्ट भी कहा जाता है पैक नमबर 6 पश्टि मंगाल की लड़की ने सोने का रिकॉर्ड बनाया जीत लिये लागों रुपे इस लड़की ने चार लाग कंटेस्टिंट को हरा कर अच्छी नीन का किताब अपने नाम किया लगाता सौ दितों तक दो नौ घंटे सो कर छे लाग रुपे जीत लिये हैं पैक नमबर 5 दुनिया बर में सबसे ज़्यादा पुसपस मानने वाला रिकॉर्ड जापान के मिनोरू योशिदा के नाम है जिन्होंने साल 1910 में लगाता 10,507 पुसपस किये थे फैक नमबर 4 पाकिसान के लंडी कोटल में एक बरगत का पेंड 122 जिन्जीरों से बंदा हुआ है क्योंकि 1898 में जेम्स इस्कृट नाम के विटिस ऑफिसर जो की नसे में था उसे लगा कि पेड़ उसकी तरफ बढ़ रहा है तो उसने हवलदारों को उसे ग्रिफतार करने को कहा और यह ग्रिफतारी अभी तक चल लए है फैक नमबर 3 एक आदमी ने सिगरेट पीने की आदर छोड़कर उस सिगरेट के पैसों कुछ 6 साल तक बचाया और उन बचाय पैसों से एक कार ले ली और कुछ दिनों बाद वा अदमी उसी कार के एकसिडेंट में मारा गया फैक नमबर 2 बिटेन में जन्में इन टुइंस को बच्पर में अलाग अलाग प्रिवारों ने गोद ले लिया था बाद में वे दोनों एक दूसरे के साथ प्यार में पढ़ गए और साधी कर ली साधी के कुछ लक्त बाद उन्हें मालूम हुआ कि वे दोनों भाई बहन है एक्ट नमबर 1 मुगे संबानी कुछ जीयों शुरू करने का खयाल तब आया जब उनकी बेटी विदेश से अपनी पढ़ाई पूरी करके भरत आई थी और उन्होंने कहा कि हमारे घर का इंटरनेट बहुत धीमा है अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजेगा और अभी तक हमाया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीएगा तक तक के लिए थैंक्स वर वाचिंग